हमारे इस खास सेग्मेंट एक्स्प्रीनर में आपका बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साज शवानी पांडे एक्स्प्रीनर में आज हम बात करेंगे इस्रेल की क्योंकि इस्रेल ने ये आदेश दिया है अपनी सेना को की जहां जहां पर भी उसके सैनिक थे वो अब वापस इस्रेल लोटाएं लेकिन अचानक सी फैसला बेनिमिन नेतिन्याहू की ओर से क्यों लिया गया यही चौकाने वाला है और इसी पर बात करेंगे तो आपको ये तो पताई होगा कि इस्रेल और हमास की जंग लगा था चल रही है और काफी लंबा वक्त से पूरी जंग को बीच चुका है और बार बार इंतजार किया जा रहा था इस जंग का कि ये किसी भी तरीके सरूक है लेकिन ये रुकती हुई थमती हुई नजर नहीं आ रही थी लेकिन अब कुछ अचानक ऐसा होता है कि बेनिमन नितन्याहू जो की राश्टपती है इस्रैल के उनकी ओर से यहाँ पर आदेश दे दिया जाता है अपनी सेना को कि वो अपनी सेना को वापस बुला रहे हैं इस्रैल खासतोर पर गाजा उसके आलावा राफा बॉर्डर जो है वहाँ से भी उन्होंने अपनी सेना को वापस बुला लिया है और इसके पीछे का जो कारण है वो है इरान Israël तो ये मान रहा है कि अब उसक्त ने एक तरीके से युदंध पर अपना एकधिकार कर लिया है और वो जीत चुका है वो खुद को जीता हुआ मान रहा है इन तौमाम शेत्रों पर गाजा पर जहां पर बार बार हमले कर रहा था और इसी वज़े से अब इस्रेल ने कहा है कि हम तो जीती गए हैं एक तरीके से तो हम अपनी सेना को वापिस बुला रहे हैं लेकिन इसके पीछे का एक बहुत बड़ा कारण है इरान इरान एक तरीके से यहुदियों को बिलकुल भी पसंद नहीं करता और उसकी जो नीती है वो यही है कि यहुदियों का खात्मा इस दुनिया से हो जा और इसी वज़े से बार बार इस्रेल एक मात्र यहुदी देश है पुरी दुनिया में और इसी वज़े से अब इस्डेयल को ये डर लग रहा है कि कहीं अब इरान उस पर ही हमला ना कर दी। क्योंकि एरान का जो एक सैनिक मांडर था वहमा है और इसी कारण अब डिर्य को हिजरेल को इस बात का कि अगर इरान ने उस पर हमला किया तो उसकी सेना तो पहले से तितर बितर है पहले से ही वो गाजा पर मौजूद है राफा बॉर्डर के पास है तो ऐसे में उसके पास सेनिक करनों की कमी हो सकती है और यही कारण है कि अब उसमें अपने तमाम सेनिक वापस बुला लिये हैं हाला कि बहाना उसकी ओर से यह दिया गया है कि युद्ध तो उ उससे कोई भी चीन नहीं सकता, घाजा का जो कई सारे जो शेतर हैं वो उसके कबजे में ये उसका कहना था, लेकिन बहुत बड़ा कारण इसके पीछे एरान है, तो एरान कभी भी हमला कर सकता है, और अमारिका क्या जो साइबर सेल है, उसकी और से ये भी खबर सामने आई है, कि ये जो हमला है, वो रमजान के दौरान ही इरान कर सकता है, और इसी वज़ज़ से अब इसरेल खुद को मजबूत कर रहा है, इरान के इस हमले के लिए कि अगर इरान ने हमला किया, तो खुद को किस तरीके से और ज़्यादा मजबूत किया जाए, हाला कि जो विशेशक को खत्म करना चाते हों, और इस वज़ज़ से वो इसरेल पर हमला कर दें, तो ये बड़ा कारण है, जब इसरेल अब अपनी सेना उसने वापस बुला ली है, इसका ओर्डर बकाइदा उसकी ओर से दिया गया था, और इसके अलावा एक पहली भी खबर सामने आई थी, उसन तो क्या लगता है, कि आखिर इसरेल ने ऐसा क्यों किया होगा, और क्या इरान इसरेल पर हमला करेगा, एक ऐसा देश जो यहुदियों से काफी जादा चुड़ता है, लेकिन उसकी जो सेना है, वो काफी कमजोर है मिडल इस्ट में, तो क्या इरान हमला कर सकेगा इसरेल में और क्या ये तीसरे विश्युद्ध की ओर दीरे-दीरे दुनिया को ले जा रहा है। आप क्या कहना चाहते हैं? कमेंट सेक्षन के जरी हमें जरूर बताइए और News 18 इंडिया के यूट्यूब चानल को अगर आपके सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन भी जरूर दबाईए